बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं Eid special बिरयानी, जो बहुत आला मुनफरिद ज़ायके की बिरयानी है ये। तो देखिए बहुत लजीज बिरयानी है, हम देग की बिरयानी बना रहे हैं। हम आपको इसकी रेसिपी पूरी कंप्लीट सिखाएंगे और बहुत मज़े की, आप आसानी से बना सकते हैं। तो एक किलो चिकन लिया है मैंने, इसे धो के मैंने लेदा कर दिया है, छन्नी में छान के रखा है, सारा पानी निकल जाए। एक बाउल में हम दही डालेंगे, इसमें हम आ, चिकन मसाले लगाएंगे चिकन में। तो एक पाव दही है, ढाई सौ ग्राम होता है इसका वज़न। और हम एक टीस्पून लहसुन डाल रहे हैं, एक टेबल स्पून अदरक डाला है, एक टीस्पून लहसुन डाला है और तीन टेबल स्पून हरी मिर्चें हैं ये। एक टेबल स्पून नमक डालेंगे हम। अब देखिए मैंने एक प्याली रखी है, तो अब इस प्याली में हम पीसने वाले मसाले बनाएंगे और साबित मसाले हम इसमें डालेंगे दही में। एक टेबल स्पून सौंफ है जो साफ़ सुथरी होनी चाहिए, और एक टेबल स्पून हम इस प्याली में डालेंगे। जो ये मसाले हम पीसेंगे, हमारी देगी बिरयानी जब भी बनेगी इस मसालों से। तो ये साफ़ सुथरा ज़ीरा हम एक टेबल स्पून दही वाले में डाल देंगे, ये साबित मसाले, और एक टेबल स्पून हम इस प्याली में डालेंगे। ये ब्लैक ज़ीरा है, सियाह ज़ीरा है, हाफ टेबल स्पून बस इसमें डालेंगे, पीसने में नहीं डालेंगे। और ये दरदरा धनिया है, दरदरा धनिया कूटा हुआ धनिया ही जाता है, साबित नहीं डालेंगे। दो टेबल स्पून भर भर के हम डालेंगे दही के अंदर, बस दही में जाएगा ये। और देखिए ये वाइट पेपर है, ढकनी मिर्च है, हाफ टेबल स्पून डालेंगे, ये भी बस दही में ही जाएगी। और पाँच इलायची या छः इलायची हम दही में डालेंगे और पाँच छः इलायची हम पीसने में डालेंगे। आप गौर से मसाले नोट करिएगा जो हम अज्जा डाल रहे हैं। और देखिए बदियान के फूल टोटल तीन जाएंगे, डेढ़ इसमें तकरीबन डेढ़ उसमें जाएंगे ये। तो ये फूल मैं बदियान के डाल दूंगी इसमें। और लहसुन अदरक जो मैंने पीस के रखा है वो चार चार टेबल स्पून है या तीन तीन टेबल स्पून भी डाल सकते हैं। तो देखिए ये बड़ी इलायची है गरम मसाले की, पीसने में डाल देंगे, बाकी सारा हम इसमें डाल देंगे। दालचीनी का टुकड़ा दस लौंगे और एक टीस्पून ब्लैक पेपर है और एक पत्ता डालेंगे, पुलाव पत्ता इसमें डालेंगे और एक पुलाव पत्ता हम पीसने में डाल देंगे। और एक जा, जा जायफल जायफल डालेंगे छालिया जितना पीस का, और जावतरी के पीस होंगे दो तीन जो मैं आपको दिखा नहीं सकी। तो बस हम ये सारे मसाले मिक्स करेंगे जो हमने डाले। अब चिकन डाल के अच्छे से मिक्स करके तकरीबन आधा घंटा रखेंगे, कम से कम आधा घंटा रखेंगे। ज़्यादा रखना चाहते हैं आप फ्रिज में रख सकते हैं एक घंटा, लेकिन आधा घंटा बहुत होता है रखना। तो अच्छे से हम मसालों को चिकन के साथ मिक्स करके रखेंगे। ये बहुत उम्दा, बहुत लाजवाब हमारी बिरयानी बहुत आला किस्म की बन के तैयार होती है। तो देखिए ये आप देखिए ये जावतरी है, जायफल है इसके अंदर। ये जो मसाले मैंने दिखाए थे सारे पीस के आप अलहदा रख दीजिए। और आपको तली हुई प्याज कितनी पसंद है उसके हिसाब से आप एक सी प्याज काटिएगा और एक पाव टमाटर जाएंगे। टमाटर जितने ग्रीन होंगे उतनी अच्छी हमारी बिरयानी वाइट वाइट बनेगी। तो ये टमाटर एक पाव है, मैं काट लूँगी।
और देखिए एक पाव ऑयल लिया है, ऑयल को तेज़ गरम किया है। जो प्याज मैंने काटी है इसे मैं लाल करूँगी। प्याज देखिए हम बिल्कुल भी ना तेल के अंदर लाल करने के बाद हम भगोने में नहीं छोड़ेंगे तो बिरयानी हमारी काली काली सी बनेगी। हमें वाइट बिरयानी बनानी है बिल्कुल देग वाली, तो सारी प्याज निकालेंगे। हमने थोड़ी सी भी प्याज छोड़ दी ना तो बिरयानी हमारी खूबसूरत नहीं बनेगी। तो मैं सारी प्याज निकाल लूँगी और मैं डाल रही हूँ तीन टेबल स्पून अदरक के, तीन लहसुन के टेबल स्पून है ये। इसमें से ही हमने एक एक टीस्पून उसमें डाला है और ये आधा पाव हरी मिर्ची है। तो ये बिरयानी देखिए आपको स्पाइसी खाना है अपनी मिर्ची के हिसाब से देखिएगा आपकी मिर्ची कैसी स्पाइसी है। ये स्पाइसी नहीं थी और हमारे यहाँ स्पाइसी नहीं खाई जाती बच्चों की वजह से। तो आधा पाव हरी मिर्ची डालिए, बस हमें हल्का सा कलर देना है, इसे हम सुरख नहीं करेंगे। हमने जहाँ सुरख किया है ना इसे हमारी बिरयानी को जो एक टेस्ट होता है, एक सौंधापन ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैं आपको बहुत करीब करके दिखा रही हूँ। देखिए ये कलर देना है, लाइट कलर, बिल्कुल लाइट सुनहरी कलर। हम इसे बिल्कुल ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस इतना करना है और फुल फ्लेम है इस वक्त। तो बस ये जो चिकन हमने इसमें मसाले डाले थे चिकन में और ये हम सारे इसमें डाल देंगे। आधा घंटा हो चुका है और मैं इसे बस अब मिक्स करना है अच्छे से। मिक्स करने के बाद और मैं लो फ्लेम में तकरीबन 10 मिनट पकाऊंगी। जो इसमें हमने मसाले लगाए हैं सारे चिकन के अंदर आ जाए, बहुत मज़े की चिकन हमारी तैयार हो जाए। तो ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं लो फ्लेम में। अब मैं क्या करूँगी, फुल फ्लेम करके सारे मसाले ड्राई कर लूँगी। अभी सब फुल फ्लेम की ज़रूरत है हमें। और पानी छोड़ा है दही ने, चिकन ने। ये देखिए सारे मसाले मैंने ऐसे ऑयल कर लिया। बस जैसे ही ऑयल छोड़ जाए, ऑयल आ जाए ना तो फिर और ज़रूरत नहीं है इसे भुनाई करने की, सारा जायका चले जाता है ज़्यादा भुनाई करने से। बस अब मैं पानी डालूंगी इसके अंदर। मैंने एक किलो चावल लिया है, तो आप देखिएगा आपके एक किलो चावल में सेला में कितना पानी जाता है। तो मैं एक किलो में सवा किलो पानी डालती हूँ, बस पानी डालूँगी। और फिर इसमें मैं डालूँगी है ना ये है चिकन पाउडर, चाइनीज़ नमक मत डालिएगा, वो बस सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। खैर ये भी नहीं है लेकिन उससे बेहतर है। डेढ़ टेबल स्पून चिकन पाउडर डाला है, दो टेबल स्पून नमक डाला है। मैं अच्छे से हिलाऊंगी, मिक्स करूंगी, नमक चखूंगी, मुझे नमक कम लगा, एक टेब आ नहीं हाफ टी स्पून नमक मैंने और डाला। ये देखिए बॉयल आ चुका है। बॉयल आने के बाद मैंने चावल धो के अच्छी तरह धो के रखे थे, दो घंटे भिगो के। अब ये बॉयल आ गया है और मैं चावल अच्छे से इसका पानी ड्राई करूँगी। आप देखिएगा आप कैसे दम लगाते हो, पानी कितना छोड़ते हो। भाई देखो मैं ऐसे दम लगाती हूँ, मैं सारा पानी ड्राई कर लेती हूँ, पानी बिल्कुल भी नहीं छोड़ती। चावल पानी के ये लेवल में रहेगा, ये पानी बिल्कुल भी ऊपर नहीं होगा। तो ये जो मसाले हमने पीसे थे, जो जाती जायफल भी डाला है, ये है हमारा देगी मसाला जो हमने इसमें डाल दिया। इससे बनेगी हमारी DegiBiryani ज़बरदस्त खुशबू वाली। तो देखिए मैंने सारा सा मिक्स कर लिया है, पानी सारा खुशक कर लिया है, सॉरी मिक्स कह रही हूँ, खुश्क कर लिया है सारा पानी मैंने इसमें। अब मैं दम लगाऊंगी इसमें। जो मैंने टमाटर काटे थे इस वक्त देखिए मैंने फुल फ्लेम में पानी खुश्क किया। अब इस वक्त मैंने फ्लेम लो कर दी, जिसमें मुझे दम लगाना है ना, इतनी फ्लेम मैंने कर दी है अब। और मैं डालूंगी इसमें टमाटर जो मैंने काट के रखे, ग्रीन टमाटर होंगे ना तो और वाइट बिरयानी बनेगी। पाँच टेबल स्पून ये हमारे इमली का पल्प डालते हैं, गाढ़ा गाढ़ा, इससे ज़्यादा मत डालिएगा, बिरयानी जो हमारी आउट हो जाएगी, मकसद जायका सारा जो है अनबैलेंस हो जाएगा। सिर्फ पाँच टेबल स्पून इमली का पल्प डालेंगे। आलू बुखारा डालना चाहते हैं डाल दीजिए, आपके पास हरा धनिया फ्रेश कटिंग करके डाल दीजिए तो बहुत मज़ा आता है। मेरे पास था नहीं तो मैं केवड़ा एसेंस डाली हूँ, इस कंपनी का ज़बरदस्त होता है। हाफ टी स्पून से ज़्यादा मत डालिएगा, ये देगा हमें बिल्कुल देगी खुशबू, देगी जायका। और मैंने दो तीन चुटकी जर्दे का कलर ली है, दो टेबल स्पून पानी में हल करके ये केवड़ा एसेंस डाल के बीच में हम सेंटर में डाल देंगे इस पानी को, बस एक जगह डालेंगे। और इस वक्त आप प्याज भी रख दीजिए, हरा धनिया भी रख दीजिए और हम दम लगाएंगे मोटा कपड़ा लगा के लो फ्लेम में बीस मिनट के लिए। आप कितना दम लगाते हैं, पंद्रह मिनट का, पच्चीस मिनट का अपना हिसाब देखिएगा। तो बीस मिनट का मैं दम लगाऊंगी लो फ्लेम में। बहुत मज़े की DegiBiryani अभी बन के तैयार हो जाएगी, इतने जायकेदार बनती है ना। और देखिए इसमें लाल मिर्ची बिल्कुल भी नहीं जाती, DegiBiryani हम बना रहे हैं, इसमें लाल मिर्ची का काम नहीं है। ये दिखने में जितनी खूबसूरत है ना, खाने में भी बहुत मज़े की। आप बनाएं, आप मज़े कीजिए। अल्लाह हाफिज़।